HDFC bank ने रुपे के साथ मिलकर अपना rupay credit card लॉन्च किया है, जिसे आप upi ट्रांजैक्शन के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तो आज हम जानेंगे इस credit card के बारे में पूरी जानकारी, जैसे कि इस credit card में हमें क्या-क्या बेनिफिट देखने को मिल जाते हैं, इस credit card में कैश पॉइंट कितने मिलते हैं, एक कैश पॉइंट का वैल्यू कितना है, इस credit card को अप्लाई करते समय हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है और इस credit card का फीस एंड चार्जेस क्या है, ये सारी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस credit card को कैसे अप्लाई किया जाता है। तो आइए जान लेते हैं। मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं card pandit डॉट कॉम। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं इस credit card के बेनिफिट के बारे में। तो यहाँ पर हमें कोई भी वेलकम बेनिफिट देखने को नहीं मिलता, लेकिन इस credit card का आप upi ट्रांजैक्शन के लिए यूज़ कर सकते हो और उसमें बहुत सारे कैश पॉइंट अर्न कर सकते हो। ये कैसे कैश पॉइंट अर्न किया जाता है इसको मैं आगे बताने वाला हूँ। ये एक वर्चुअल credit card है, आपको कोई भी यहाँ पे फिजिकल credit card देखने को नहीं मिलता। HDFC bank ने रुपे के साथ मिलकर एक credit card लॉन्च किया है, जिसे आप फ़ोन पे, जी पे, पेटीएम में यूज़ कर सकते हो upi ट्रांजैक्शन के लिए। अगर आप चाहते हो इस credit card के लिए अप्लाई करना तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पर आप क्लिक करके इस credit card के लिए अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपके पास पहले से ही credit card है तो आपको माई कार्ड एप्लीकेशन होगा HDFC का, वो एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है, डाउनलोड करना है, साइन अप करना है और वहाँ पर आपको प्री अप्रूव ये credit card मिल जाएगा, जिसे पर आपको क्लिक करना है और अप्लाई करना है और इमीडिएट ये आपके लिए अप्रूव हो जाएगा। तो उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हम जान लेते हैं कैश पॉइंट बेनिफिट के बारे में। अगर आप इस credit card का यूज़ करते हो पेज ऐप ट्रांजैक्शन के लिए, ग्रोसरीज में, super market and dining spend पे अगर आप इस credit card का यूज़ करते हो तो वहाँ पर आपको थ्री परसेंट का कैश पॉइंट मिलने वाला है। और अगर आप इस credit card का यूज़ यूटिलिटी स्पेंड पे करते हो तो वहाँ पर आपको टू परसेंट का कैश पॉइंट मिलने वाला है। और अगर आप इस credit card का यूज़ कहीं पर भी करते हो तो भी आपको यहाँ पर आपको वन परसेंट का कैश पॉइंट मिलने वाला है। लेकिन ये कैश पॉइंट आपको नहीं मिलने वाला है rent, wallet load, EMI, fuel and government spend पर अगर आप इस credit card का यूज़ करते हो तो वहाँ पर आपको कोई भी कैश पॉइंट नहीं मिलने वाला है। एक कैश पॉइंट का वैल्यू है जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव पैसा और ये कैश पॉइंट आप अर्न कर सकते हो फाइव हंड्रेड पर मंथ, मतलब उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। आप कहीं पर भी इसे इस्तेमाल करें, ग्रोसरीज में, पेज ऐप ट्रांजैक्शन के लिए, या फिर आप अदर स्पेंड पर भी इसका इस्तेमाल करते हो तब भी आपको हर महीने फाइव हंड्रेड ही कैश पॉइंट मिलने वाला है। और एक कैश पॉइंट का वैल्यू है जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव पैसा, मतलब कि यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ हर महीने फायदा होने वाला है।
फीस एंड चार्जेस की बात करें तो यहाँ पे हमें ज्वाइनिंग फीस लगती है टू फिफ्टी रुपीज़ और एनुअल फीस है इस credit card की टू फिफ्टी रुपीज़। लेकिन ये एनुअल फीस वेव होगी अगर आप इस credit card का यूज़ करते हो और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के ऊपर इसका स्पेंड करते हो एक साल में, तो जो एनुअल फीस होगी वो वेव होगी। नेक्स्ट साल आपको कोई भी एनुअल फीस नहीं देनी है। तो आपको हर साल ऐसे ही करना है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के ऊपर इसको स्पेंड करना है और आपकी जो एनुअल फीस होती है वो वेव होने वाली है। लेट पेमेंट चार्जेस की बात करें तो अदर credit card की तरह ही यहाँ पर भी आपको लेट पेमेंट चार्जेस देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि अगर आपका बिल है हंड्रेड रुपीज़ और आप टाइम पे इस credit card का बिल नहीं पे करते तो वहाँ पर आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगने वाले हैं। लेकिन अगर आपका बिल है hundred rupees to five hundred rupees और इस अगर आप इस credit card का बिल नहीं पे करते टाइम पे तो आपको वहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ पेनल्टी लगने वाली है, चार्जेस लगने वाले हैं। अगर आपका बिल है five hundred rupees to one thousand तो वहाँ पर आपको थ्री फिफ्टी देना होगा। One thousand to ten thousand वहाँ पर आपको five fifty, ten thousand to twenty five thousand वहाँ पर आपको eight hundred, twenty five thousand to fifty thousand वहाँ पर आपको ग्यारह सौ और अबव फिफ्टी थाउजेंड होगा तो वहाँ पर आपको तेरह सौ रुपये एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने पड़ेंगे लेट पेमेंट के लिए। तो मेरे हिसाब से अगर आप इस credit card का बिल टाइम पे करते हो तो आपको कोई भी लेट पेमेंट फीस नहीं देनी पड़ेगी। अब बात कर लेते हैं इस credit card को अप्लाई करने के लिए डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट क्या क्या है। अगर आपकी एज है 21 अबव तो आप इस credit card के लिए अप्लाई कर सकते हो। ऑक्यूपेशन में आपकी जॉब करते हो तो सैलरी स्लिप लगेगी, आईटीआर फाइल फॉर बिजनेस के लिए और बैंक स्टेटमेंट होगी तो भी आप इस credit card के लिए अप्लाई कर सकते हो। और जो आपकी मिनिमम इनकम होगी वो ट्वेंटी थाउजेंड के अबव होनी चाहिए। इस credit card को अप्लाई करते समय हमें आइडेंटिटी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ क्या-क्या लगने वाला है ये भी हम जान लेते हैं। तो प्रूफ ऑफ आइडेंटिफाई के लिए हमें लगेगा PAN card, Aadhaar card, driving licence, passport, voter ID. इनमें से कोई भी आपके पास एक है तो भी आप इस credit card के लिए अप्लाई कर सकते हो। और एड्रेस प्रूफ के लिए आपके पास होना चाहिए Aadhaar card, driving licence, passport, utility bill जो आपकी लेटेस्ट थ्री मंथ्स की होगी, या फिर रेशन कार्ड। इनमें से कोई भी आपके पास है तब भी आप इस credit card के लिए अप्लाई कर सकते हो। और मैंने आपको बताया था प्रूफ ऑफ इनकम में कि लेटेस्ट सैलरी स्लिप होगी तो भी चलेगा, लास्ट थ्री मंथ्स की बैंक स्टेटमेंट होगी तो भी चलेगा और आईटीआर फाइल होगी तो भी चलेगा। और अगर आपके पास पहले से HDFC का credit card है तो HDFC my card application है, उसको आपको डाउनलोड करना है, साइन अप करना है, लॉगिन करना है और वहाँ पर भी आपको सामने प्री अप्रूव का मैसेज आ जाता है जहाँ पर आपको क्लिक करना है और इस credit card के लिए अप्लाई करना है। तो मेरे हिसाब से ये credit card काफ़ी अच्छा है। अगर आप चाहते हो इसे अप्लाई करना तो अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि इस credit card का यूज़ आप upi ट्रांजैक्शन के लिए कर सकते हो। अदर बैंक आपको upi ट्रांजैक्शन के लिए अलाउ नहीं करते हैं और आप नॉर्मल भी upi ट्रांजैक्शन करते हो अदर बैंक का, जैसे कि डेबिट कार्ड से जो upi ट्रांजैक्शन होता है, तो वहाँ पर आपको कोई भी कैश पॉइंट या कैशबैक नहीं मिलता है। लेकिन इस credit card का यूज़ upi ट्रांजैक्शन में भी करते हो तो वहाँ पर भी आपको कैश पॉइंट मिल जाते हैं जो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो आगे जाके। तो मेरे हिसाब से अगर आप चाहते हो इस credit card के लिए अप्लाई करना तो अप्लाई कर सकते हो। इसका जो एनुअल फीस और ज्वाइनिंग फीस है वो सिर्फ और सिर्फ 250 है। तो मेरे हिसाब से ये काफ़ी अच्छा credit card रहेगा अगर आप चाहते हो अप्लाई करना तो। और आप अदर credit card के लिए अप्लाई करना चाहते हो, life time free credit card के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मुझे उम्मीद है ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।